हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा व्हाट्सएप नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सएप के ज़रिए, सिग्नल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो काफ़ी अच्छी लंबाई में यहाँ पर आप इनकी फिंगर्स को देख पाएंगे और काफ़ी सारी सीधी खड़ी बारीक रेखाएं इनकी सभी फिंगर्स के लोअर फैलेंजेस के ऊपर मौजूद हैं। कुछ इस तरह की बारीक रेखाएं आप देख सकते हैं इनकी सभी फिंगर्स के ऊपर, जिनकी वजह से नेटिव मिलनसार स्वभाव का रहता है, दूसरों के साथ अच्छे से पेश आने वाली नेचर नेटिव की देखी जा सकती है। अगर हम लेंथ की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी जो तर्जनी उंगली है काफ़ी अच्छी लंबाई में है, बिल्कुल स्ट्रेट है। हल्का सा लो सेट होते हुए यह फिंगर इंडिकेट करती है कि नेटिव को अपने जन्म स्थान से दूर रहना पड़ सकता है। प्रवास के मौके ऐसे व्यक्ति के जीवन में अधिक रहते हैं, लेकिन इस फिंगर का अच्छी लेंथ में होना दर्शाता है कि नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज अच्छी रहेंगी। ऐसे व्यक्ति दूसरों को रास्ता दिखाने वाले होते हैं, काफी अच्छी पर्सनैलिटी, एक स्पिरिचुअल टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। अगर हम बात करें इनकी शनि फिंगर की तो आप यहाँ पर देखेंगे बहुत ही अच्छी लंबाई में इनकी शनि फिंगर काफी हाई सेट भी नजर आ रही है, जिसकी वजह से नेटिव काफी डिसिप्लिन्ड नेचर का होता है। एक मेहनती पर्सनैलिटी, अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है जिनकी शनि फिंगर स्ट्रांग हो, और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से ऐसे व्यक्ति जीवन में काफी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब रहते हैं। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी सूर्य फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट और बहुत ही अच्छी लंबाई में। इस फिंगर की जो लेंथ है आपको इनकी तर्जनी से भी ज्यादा लंबी नजर आएगी, और इस फिंगर का ज्यादा लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के भीतर काफी अच्छी क्रिएटिव क्वालिटीज रहने वाली हैं। ऐसे व्यक्ति काफी आर्टिस्टिक होते हैं और साथ ही साथ ऐसे नेटिव जिनकी यह फिंगर तर्जनी उंगली यानी बृहस्पति की फिंगर से ज्यादा लंबी हो, ऐसे व्यक्ति रिस्क टेकर हो सकते हैं, जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क लेने की रुचि इनके भीतर रहती है। अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर सकते हैं जहाँ पर लॉस की संभावनाएँ हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी चीजों में भी इनकी रुचि अधिक देखी जा सकती है। अगर इनकी मरकरी फिंगर की बात की जाए तो काफी अच्छी लंबाई में मरकरी फिंगर यहाँ पे नजर आ रही है। इन दोनों फिंगर्स के बीच में काफी अच्छा गैप आप देख पाएँगे। इस तरह का गैप मरकरी और सूर्य फिंगर के बीच में मौजूद हो तो नेटिव काफी इंडिपेंडेंट स्वभाव का होता है। ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं और जो काम करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव व्यक्ति का देखा जा सकता है और इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफी बेहतर रहेंगे। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी काफी बेहतर, काफी स्ट्रांग देखा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूंगा किस तरह से इनके माउंट्स की फॉर्मेशन है। कुछ इस तरह से इनके माउंट्स जिनमें इनका शनि और सूर्य, यह सूर्य पर्वत है और यह शनि, दोनों ही काफी हाई सेट नजर आ रहे हैं, जबकि मरकरी का एरिया यहाँ से हल्का सा लो सेट होता है और इवन इनका बृहस्पति का जो एरिया है यह भी आपको हल्का सा लो सेट होता हुआ नजर आएगा। मरकरी माउंट का लो सेट होना नेटिव को थोड़ी शाई नेचर दे सकता है, ऐसे व्यक्ति का स्वभाव थोड़ा हेजिटेशन वाला हो सकता है, लेकिन ओवरऑल यहाँ पर इनका बृहस्पति माउंट काफी अच्छा नजर आ रहा है। थोड़ा लो सेट होने से नेटिव को प्रवास करना पड़ता है, कई बार अपनी बर्थ प्लेस से दूर किसी दूसरे स्थान पर जाकर बसने की संभावनाएँ भी इस तरह के माउंट की वजह से रहती हैं। ओवरऑल इनका जो बृहस्पति माउंट का एरिया है आपको काफी उठा हुआ नजर आएगा। उभरा हुआ बृहस्पति माउंट नेटिव को ज्ञानवान बनाता है, स्पिरिचुअल माइंडेड बनाता है। ऐसे व्यक्ति बहुत ही नॉलेजेबल होते हैं और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से समाज में काफी अच्छा मान सम्मान पाने वाले होते हैं। उसी के साथ साथ आप देख सकते हैं कुछ ऐसी रेखाएँ जो यहाँ से ऊपर की तरफ उठती हुई, जिन्हें तरक्की की रेखाएँ कहा जाता है। ऐसी रेखाएँ अगर लाइफ लाइन से निकलकर बृहस्पति माउंट की तरफ बढ़ती हैं तो इन्हें बहुत अच्छा माना जाता है। ऐसी रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव अपने जीवन में खूब तरक्की कर पाने में कामयाब रहेगा। अगर हम शनि पर्वत की बात करें तो यह एरिया आप देख सकते हैं शनि का माउंट कहलाता है और दबता हुआ शनि माउंट जीवन में काफी उतार चढ़ाव नेटिव को देता है। थोड़ा संघर्ष ऐसे व्यक्ति के जीवन में अधिक रहता है, मेहनत काफी अधिक करनी पड़ सकती है। अपने कंफर्ट जोन से निकलकर ऐसे व्यक्ति को काम करना पड़ता है जिनका शनि पर्वत दब रहा हो। अगर हम इनकी शनि रेखा की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ से शुरू होने वाली एक वेवी लाइन आपको नजर आएगी, यहाँ तक काफी अच्छी है और इवन यहाँ से यह रेखा निकलकर भी आपको काफी ऊपर की तरफ बढ़ती हुई नजर आएगी। इस तरह की रेखा जो जीवन रेखा से निकलती है नेटिव को मिडल एज के बाद बहुत अच्छी तरक्की दिलवाती है। लगभग फोर्टी के आसपास की एज के बाद ऐसा व्यक्ति बहुत ज़बरदस्त तरक्की जीवन में कर पाता है और लाइफ में काफ़ी ऊंचाई तक पहुँचता है। हाथ में इस तरह की डबल फीट लाइन का होना नेटिव को काफ़ी अच्छी वेल्थ देता है, ऐसे व्यक्ति काफ़ी धनवान बनते हैं। लेकिन इस तरह की रेखा का बीच बीच में टूटकर आगे बढ़ना और कुछ ओवरलैपिंग्स का होना समय समय पर काफ़ी सारे अप्स एंड डाउन्स का सामना भी व्यक्ति को जीवन में करवाता है। अगर हम बात करें इनके सूर्य पर्वत की तो आप देखेंगे सूर्य माउंट का एरिया आपको दबता हुआ नजर आएगा और सूर्य माउंट का दबना इंडिकेट करता है कि नेटिव को यश मिलने में कमी रहेगी। ऐसा व्यक्ति दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, कितनी भी मदद कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन, कोई रिवार्ड नहीं मिल पाता, जिसे हम यश की कमी कहते हैं। सूर्य रेखा यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है। अगर किसी व्यक्ति के हाथ में ऐसी लंबी सूर्य रेखा जो यहाँ से शुरू हो, नीचे से और यहाँ तक पहुँच जाए, ऐसी कोई लंबी सूर्य रेखा होती है तो ऐसा व्यक्ति छोटी एज से ही काफ़ी अच्छा नेम एंड फेम पाने लगता है। लेकिन यह रेखा जब आपको यहाँ पर नजर आए, यानी हार्ट लाइन के बिल्कुल ऊपर नजर आए, तो यह रेखा नेटिव को लेटर एज में चलकर ही लाभ दे पाती है। ऐसा व्यक्ति ओल्ड एज में पहुंचकर काफी अच्छी पहचान सोसाइटी में बना पाने में कामयाब हो जाता है। अगर हम बात करें इनके बुध पर्वत की यानी मरकरी की, तो काफी उठा हुआ यह माउंट आप देख पाएंगे। भले ही यह थोड़ा सा लो सेट माउंट है, लेकिन काफी उभरा हुआ होने की वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफी बेहतर रहेंगे। हाथ में मरकरी लाइन मौजूद है, लेकिन बहुत ज्यादा स्ट्रांग और लंबी मरकरी रेखा का ना होना यहाँ पर बिजनेस एक्यूमेन को थोड़ा सा कम कर देता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की मरकरी लाइन, बहुत लंबी नहीं है यह रेखा। इसके साथ साथ मरकरी माउंट के ऊपर काफी अच्छी रेखाएं आपको नजर आएंगी। कुछ इस तरह की रेखाएं आप देख सकते हैं इनकी हथेली पर, जिन्हें हम हीलिंग लाइंस कहते हैं। ऐसी रेखाएं अगर हाथ पर मौजूद होती हैं तो नेटिव के भीतर काफी स्ट्रांग हीलिंग कैपेबिलिटीज रहती हैं। ऐसा व्यक्ति एक अच्छा सलाहकार हो सकता है, दूसरों की प्रॉब्लम्स को समझने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है। अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन से लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की काबिलियत ऐसे व्यक्ति के भीतर देखी जा सकती है। आगे बात करते हैं इनकी मेजर लाइंस की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इनके हाथ में जो इनकी हार्ट की लाइन है बिल्कुल स्ट्रेट नजर आ रही है। हार्ट लाइन लास्ट में चलकर एक विष्णु सिंबल बनाती हुई भी यहाँ पर आप देख पाएंगे। कुछ इस तरह की हार्ट की लाइन जो आगे बढ़ रही है और यहाँ पर आकर एक छोटी ब्रांच निकलकर एक we type का सिंबल यहाँ पर आपको बनता हुआ नजर आएगा। इस तरह के चिन्ह को विष्णु चिन्ह कहा जाता है और जिन लोगों की हथेली पर ऐसा विष्णु सिंबल बनता है, ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में बहुत अच्छी तरक्की कर पाते हैं। लेकिन यह तरक्की नेटिव को तभी हासिल हो पाती जब ऐसा व्यक्ति ईमानदारी के रास्ते पर चले।
ऐसा नेटिव जिसके हाथ पर विष्णु चिन्ह हो, अगर गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करने लगे तो जीवन में बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और तरक्की रुक सकती है। आप देख सकते हैं इनकी हार्ट लाइन पर नीचे की तरफ जाने वाली छोटी-छोटी ब्रांचेस काफी अधिक हैं। इस तरह की ब्रांचेस होने से जीवन में कई बार इमोशनल सेटबैक्स मिलते हैं। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को कई बार उन्हीं लोगों से धोखा मिलता है जिनके ऊपर बहुत ज्यादा ट्रस्ट नेटिव करता है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं लास्ट में चलकर ऐसी रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को लेटर एज में चलकर ब्लड प्रेशर जैसी दिक्कत, कोलेस्ट्रॉल जैसी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। ऐसी डाउनवर्ड रेखाएं होने से हार्ट की हेल्थ लेटर एज में चलकर थोड़ी वीक रहने की संभावनाएं भी देखी जा सकती हैं। अगर हम बात करें इनकी माइंड लाइन की तो आप यहाँ पर देखेंगे माइंड की लाइन कुछ इस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट है और बहुत अच्छी माइंड की लाइन आप यहाँ पर देख पाएंगे। एक प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है और काफी शार्प माइंड ऐसे व्यक्ति का रहता है जिनके हाथ में ऐसी स्ट्रेट और स्पष्ट मस्तिष्क रेखा मौजूद हो। अगर हम बात करें इनके हाथ में बनने वाले मनी ट्रायंगल की तो थोड़ा क्लोजअप में आपको दिखाना चाहूंगा। मनी ट्रायंगल यहाँ पर पूरी तरह से बंद नहीं हो पा रहा क्योंकि इनकी जो बुध रेखा है वो अभी थोड़ी सी वीक है। आपको दिखाना चाहूंगा तीन रेखाओं से मनी ट्रायंगल बनता है। यह जो रेखा है यह फेट लाइन कहलाती है, यह जो रेखा है यह दूसरी वाली, इसको हम कहते हैं मस्तिष्क रेखा, यह वाली रेखा, और यह तीसरी जिसको हम मरकरी लाइन कहते हैं। बीच में यह रेखा ऊपर जाकर टच नहीं हो पा रही है, जिस वजह से इनका जो, अ, यह माउंट, अ, यह जो मनी ट्रायंगल है यह थोड़ा खुला हुआ है और इस तरह का खुला हुआ मनी ट्रायंगल होने से नेटिव धन कमाता तो खूब है लेकिन उसको रोककर ज़्यादा समय तक रख नहीं पाता, या तो कहीं ना कहीं इन्वेस्ट कर देगा या खर्च कर देता है। तो जिस वजह से, अ, धन के संचय होने में थोड़ी सी दिक्कतों का सामना नेटिव को अपने जीवन में करना पड़ सकता है। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ लाइफ की तो आप यहाँ पर देखेंगे काफ़ी अच्छी लंबाई में लाइफ लाइन नजर आ रही है, लेकिन लाइफ लाइन बीच बीच में से कुछ, अ, बारीक रेखाओं से कटती हुई भी नजर आ रही है। यह इस तरह की रेखा आप यहाँ तक देख पाएंगे। इवन इसके बाद भी यह रेखा आपको थोड़ी चेंज स्ट्रक्चर में कंटिन्यू होती नजर आएगी। लगभग 75 के आसपास की एज को इस तरह की लंबी रेखा दर्शाती है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी लाइफ लाइन को कुछ रेखाएं क्रॉस करती हुई, जिनकी वजह से कुछ स्ट्रेस रहता है, माइनर, अ, चोट वगैरह लगने की संभावनाएं, कुछ, अ, माइनर एक्सीडेंट्स भी ऐसे व्यक्ति के जीवन में नेटिव को फेस करने पड़ते हैं। तो ऐसे व्यक्ति को व्हीकल थोड़े ध्यान से चलाने की ज़रूरत रहती है, जिनकी मा-, अ, जो लाइफ लाइन है बीच बीच में से स्ट्रेस लाइंस की वजह से कटती हुई नजर आए। अगर हम बात करें इनकी, अ, इनके शुक्र पर्वत की तो यह जो एरिया है वीनस का एरिया कहलाता है। उभरा हुआ शुक्र माउंट नेटिव को जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं देता है, लेकिन इस माउंट के ऊपर ऐसी रेखाओं का होना अच्छा संकेत नहीं माना जाता। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को मैरिज में डिले होने और मैरिड लाइफ में कुछ अनस्टेबिलिटी रहने की संभावनाओं का सामना करना पड़ता है। ऐसे व्यक्ति को रिलेशनशिप्स में भी कई बार दिक्कतों का सामना करना पड़ता है जिनके शुक्र पर्वत के ऊपर ऐसी आड़ी रेखाएं नजर आएं। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मून का एरिया काफ़ी अच्छा है, लेकिन चंद्र पर्वत के ऊपर आपको कुछ ऐसी बारीक रेखाएं नजर आएंगी। ऐसी रेखाओं का होना नेटिव को ट्रैवल काफ़ी अधिक देता है। जैसे यहाँ से उठने वाली रेखा होने से लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल के चांसेस भी काफ़ी अधिक रहते हैं, विदेश यात्रा के योग बनते हैं। लेकिन ऐसी बहुत सारी रेखाएं अगर चंद्र पर्वत के ऊपर मौजूद हो तो नेटिव को थोड़ी एंग्जाइटी की समस्या, बेचैनी की समस्या का सामना भी अपने जीवन में करना पड़ सकता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।